नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A to Z process. आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों पूरे भारत देश का नया वाला पोर्टल से new voter ID card के लिए अप्लाई हम किस प्रकार से कर सकते हैं बिना कहीं गए हुए, घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से। तो दोस्तों अगर आप new voter I D card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। इस वीडियो में हम बहुत ही सिंपल तरीका से बताने वाले हैं और new voter I D card apply करने के बाद पी वी सी प्लास्टिक का voter I D card को आपके एड्रेस पे बाई पोस्ट के माध्यम से बिल्कुल फ्री में सेंड कर दिया जाएगा। तो अगर आप voter I D card बनाना चाहते हैं खुद से तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है वोटर सर्विस पोर्टल, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का नया वाला ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। अब इसी पोर्टल से ऑल स्टेट का new voter I D card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, voter I D card में करेक्शन कर सकते हैं, voter I D card को रिप्लेसमेंट कर सकते हैं, voter card को डाउनलोड कर सकते हैं। अब पुराने वाले पोर्टल से किसी भी प्रकार का काम नहीं होगा। तो इस पोर्टल पे सबसे पहले अपना आईडी को क्रिएट करना है। आईडी क्रिएट करने के लिए यहाँ पे दिख जाता है रजिस्टर, रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के सबसे पहले आईडी को क्रिएट कर लेना है। जैसे आईडी क्रिएट हो जाता है तो यहाँ पे दिख जाता है लॉगिन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के लिए सबसे पहले यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर या फिर ई पी I C number को टाइप कर सकते हैं। उसके बाद इस बॉक्स में पासवर्ड को टाइप करना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर लेना है। यहाँ पे दिख जाता है वेरीफाई, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है फॉर्म, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। voter I D card का ऑल सर्विस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप new voter I D card apply करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है न्यू वोटर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। या फिर voter I D card में किसी भी प्रकार का करेक्शन करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए हम new voter I D card apply करने वाले हैं। तो यहाँ पे दिख जाता है न्यू वोटर, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार के फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। जिस लैंग्वेज में फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं यहाँ से आप लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए सभी स्टेट का यहाँ पे जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो है कि इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है और सभी स्टेट का सेम प्रोसेस है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट करना है।
इस बॉक्स में विधानसभा का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है, जो आप वोटर आईडी कार्ड पे नाम रखना चाहते हैं। इस बॉक्स में फर्स्ट नेम को टाइप करना है इंग्लिश में, और जैसे इस बॉक्स पे टच कीजिएगा ऑटोमेटिक हिंदी में कन्वर्ट हो जाता है। इस बॉक्स में लास्ट नेम को टाइप करना है, इस बॉक्स में हिंदी में आपको टाइप करना है और इस बॉक्स में इंग्लिश में टाइप करना है। और दोस्तों इस बॉक्स पे जैसे आप टच कीजिएगा ऑटोमेटिक हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। जो वोटर आईडी कार्ड में आप फोटो लगाना चाहते हैं, यहाँ से सबसे पहले अपना एक हाफ फोटो को अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले रिलेटिव के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करना है। जो रिलेटिव के नेम यहाँ पे आप सिलेक्ट कीजिएगा उसका नाम यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। अगर आप फादर्स नेम को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे फादर्स नेम को टाइप करना है इस बॉक्स में इंग्लिश में, और जैसे टच कीजिएगा हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपका खुद का मोबाइल नंबर है तो आपको क्या करना है, सेल्फ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और इस बॉक्स में मोबाइल नंबर को टाइप करना है। सेंड ओ टी पी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी को सेंड किया जाता है, ओ टी पी को यहाँ पे टाइप करना है, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। या फिर दोस्तों अगर आप ईमेल आईडी को भी देना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है कि ईमेल सेल्फ को सिलेक्ट करके ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप करके टाइप करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे सबसे पहले आधार नंबर को सिलेक्ट करना है, आधार नंबर को टाइप करना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जेंडर को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो आप वोटर आईडी कार्ड में डेट ऑफ बर्थ रखना चाहते हैं, सबसे पहले यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है कि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, जो भी डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और date of birth proof document को आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद अब यहाँ पे अपना प्रेजेंट डिटेल्स को फिलअप करना है, तो यहाँ पे अपना प्रेजेंट एड्रेस को फिलअप कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन कर लेना है। अब यहाँ पे दिख जाता है डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के ऑप्शन। सबसे पहले इस बॉक्स पे टिक आउट करना है। अब यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है कि एड्रेस प्रूफ में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, जो भी होगा डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आपके अंदर डिसेबिलिटी है यानी विकलांग है तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसे आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप चाहें तो फैमिली का नाम को जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे फैमिली मेंबर का नाम को टाइप करना है, इसके साथ क्या रिलेशनशिप है तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उनका अगर वोटर आईडी कार्ड बना हुआ है तो वोटर आईडी नंबर यहाँ पे टाइप करना है, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है।
विलेज टाउन के नेम को यहाँ पे टाइप करना है, स्टेट के नाम को सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट के नाम को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे आपको डेट को सिलेक्ट करना है कि इस एड्रेस पर आप कितने साल से रह रहे हैं, यहाँ पे डेट को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले प्लेस के नेम को टाइप पे कर लेना है, अपना विलेज या टाउन या सिटी के नाम को टाइप करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दिख जाता है कैप्चा कोड, कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है। लास्ट में एक ऑप्शन दिख जाता है प्रीव्यू एंड सबमिट के ऑप्शन, जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं जो भी आपने डिटेल्स को फिलअप किए हैं वो डिटेल्स आपके सामने ओपन हो जाता है। वो डिटेल्स को सही तरीके से चेक कर लेना है कि हमने जो भी डिटेल्स को फिलअप किए हैं सही फिलअप किए हैं या गलत फिलअप किए हैं। अगर गलत फिलअप किए होंगे तो एडिट के ऑप्शन दिखेगा, एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। अगर सब कुछ डिटेल्स सही है तो आपको फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों new voter I D card के लिए अप्लाई हो जाता है और आपको एक रिसिप्ट मिल जाता है, उस पर एक रिक्वेस्ट आईडी नंबर दिया हो रहता है, यानी रेफरेंस आईडी नंबर दिया हो रहता है, उसको आपको डाउनलोड करके रख लेना है। और इसका स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, रेफरेंस आईडी नंबर को टाइप करना है, स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी स्टेटस होगा आपके आपके सामने ओपन हो जाएगा। जैसे आपका वोटर आईडी कार्ड बन जाता है वैसे आपके एड्रेस पर बाई पोस्ट के माध्यम से पीवीसी प्लास्टिक को सेंड कर दिया जाता है। तो दोस्तों अब इस प्रकार से new voter I D card के लिए अप्लाई किया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ गया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।